नमस्कार, satya hindi डॉट कॉम पर आपका स्वागत। मैं हूं शैलेश। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने एक बयान से सनसनी फैला दी है। उस बयान में उन्होंने कहा है कि आज़ादी की बात करना भी जो है वो देशद्रोह हो सकता है। हालांकि उन्होंने इसमें कश्मीर शब्द का भी इस्तेमाल किया, लेकिन जो इस समय नागरिकता कानून के खिलाफ आज़ादी आज़ादी के नारे लगाए जा रहे हैं, उसमें तो कहीं भी कश्मीर की बात नहीं आ रही है। तब योगी आदित्यनाथ क्यों धमकी दे रहे हैं कि देशद्रोह हो सकता है, इसको माना जा सकता है और इस तरह आज़ादी की, का नारा लगाने वालों के खिलाफ देशद्रोह के अंतर्गत कानूनी कार्रवाई हो सकती है? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री लगातार धमकियां दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश में ही जो नागरिकता कानून है उस उसका विरोध करने वालों के खिलाफ सबसे ज़्यादा पुलिस की कार्रवाई हुई है। बाईस तेईस लोग जो है अब तक उत्तर प्रदेश में मारे जा चुके हैं, जबकि पूरे देश में ये संख्या जो है वो पच्चीस छब्बीस के आसपास है। एक अकेले प्रदेश में बाईस तेईस लोग मारे गए हैं और अकेले प्रदेश में करीब करीब डेढ़ सौ लोगों को की संपत्ति जब्त करने के नोटिस जो हैं वो भेज दिए गए हैं। आरोप उन पर यह है कि उन्होंने सरकारी या सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाया। ये सब कार्रवाइयाँ इतना इतने इतनी कठिन कार्रवाइयाँ उत्तर प्रदेश में ही क्यों हो रही हैं? उत्तर प्रदेश में भी जो शाहीन बाग जैसा, जो जैसे शाहीन बाग में के में महिलाएं बैठी हुई हैं दिल्ली में, उसी तरह से उत्तर प्रदेश में भी कई शहरों में महिलाएं जो हैं वो धरना प्रदर्शन दे रही हैं और मुख्य रूप से वो नागरिकता कानून का विरोध कर रही हैं और उसके अलावा एनआरसी जि, जिसके जो संभावित है उसका विरोध कर रही हैं। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं लखनऊ का एक वीडियो कि जो महिलाएं प्रदर्शन में शामिल हो रही हैं वो असल में क्या नारे लगा रही हैं। तो सुना आपने, महिलाएं नारा लगा रही हैं, हम लेके रहेंगे आज़ादी, गांधी वाली आज़ादी, भगत सिंह वाली आज़ादी।
क्या योगी आदित्यनाथ जी को गांधी वाली आज़ादी पर भी ऐतराज़ है? और भारतीय जनता पार्टी के लोग आजकल तो भगत सिंह का भी जय जयकार करते रहते हैं। क्या भगत सिंह ने जिस आज़ादी की बात की थी उससे भी उनको ऐतराज़ है? ये एक बहुत गंभीर सवाल है। आखिरकार वो इस तरह की भाषा क्यों बोल रहे हैं? हालांकि मैं पढ़ देना चाहता हूं, भाषण में एक जगह जो उन्होंने कहा, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने, मैं उनके भाषण का कुछ हिस्सा जो है पढ़कर सुनाता हूं। कश्मीर में जो नारे कभी आज़ादी के लगते थे, अगर इस प्रकार के नारे लगाने का कार्य करेंगे तो देश देशद्रोह की श्रेणी में आएगा। और फिर उन्होंने बताया कि उस पर कार्रवाई होगी, संपत्ति की क्षति होगी तो उस पर कार्रवाई होगी। एक मुख्यमंत्री एक राजनीतिक आंदोलन को लेकर खुलेआम धमकी वाली भाषा में बात कर रहा है, आखिरकार क्यों? शायद इसलिए कि कहीं ना कहीं से उनको लग रहा है कि जो कुछ वो कर रहे हैं वो सब कुछ सही है और उसका विरोध नहीं हो सकता। तो योगी आदित्यनाथ जी, आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि 2014 में जब भारतीय जनता पार्टी की महान विजय यात्रा की शुरुआत हुई थी, उसके ठीक पहले दिल्ली में अन्ना हजारे के नेतृत्व में हजारों की संख्या में लोग महीनों तक बैठे रहे और उनकी मांग थी मुख्य रूप से भ्रष्टाचार को खत्म करने की। तो लोग जिस समय जो समस्या बड़ी हो जाती है या जिससे लोग सहमत होते हैं उस पर अपना विरोध जताते हैं, अपना प्रदर्शन करते हैं, और यही लोकतंत्र है। तो सवाल ये उठता है कि लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई जो सरकार है वो आज प्रदर्शन से क्यों भाग रही है, क्यों ऐतराज़ कर रही है? ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि डेढ़ महीने, करीब करीब एक डेढ़ महीने हो गए हैं शाहीन बाग में और देश के और बाकी हिस्सों में जो महिलाएं हैं वो प्रदर्शन, धरना प्रदर्शन पर बैठी हुई हैं और जो है वहाँ सरकार की तरफ से बात भी नहीं कर रहे हैं। लखनऊ में ही देश के गृह मंत्री अमित शाह ने एक और धमकी भरी बात की। उन्होंने कहा कि चाहे जो कुछ भी कर लो, लेकिन जो नागरिकता कानून है वो आप वापस नहीं होगा। थोड़ा ताज्जुब होता है। लोकतांत्रिक सरकारें जो हैं मेल मिलाप की सरकारें होती हैं और वो कोशिश करती हैं कि अगर लोगों को किसी बात पर नाराज़गी है तो उसका हल निकाला जाए। और ये कभी-कभी ही देखा जाता है जब सरकार अपनी जिद पे अड़ जाती है और वो लोगों की बात को सुनने से इनकार कर देती है। तो ये लोकतंत्र है। और मैं ध्यान दिला दूं कि जिन देशों में लोकतंत्र नहीं है वहां भी लोग सड़क पे खड़े हो जाते हैं और वहां भी विरोध करते हैं। बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां लोग खड़े हो गए और वहां की सत्ता को झुकना पड़ा था। तो भारत में एक स्थापित लोकतंत्र है।
उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिलने के बाद से लेकर अभी तक हमारा लोकतंत्र चल रहा है। लेकिन कभी-कभी ऐसे नेता आते हैं जो जनता को भी धमकी देते हैं। शायद वो भूल जाते हैं कि जनता के वोट से ही वो जीत कर आते हैं। शायद वो ये भी भूल जाते हैं कि जनता का जो विचार है, जनता का जो आ, मन है, जनता का जो नेता चुनने का अधिकार है, उसमें कई बार बदलाव भी आ जाता है। इसलिए पार्टियां बदलती रहती हैं। लोगों ने पिछली सरकारों को पसंद नहीं किया या उनसे ऊब गए थे तो बीजेपी की सरकार आ गई, लेकिन ये कोई आखिरी सरकार नहीं हो सकती। कोई लोकतंत्र में यह आखिरी चुनाव नहीं हुआ है। और इसलिए गृह मंत्री या मुख्यमंत्री अगर जनता को धमकी वाली भाषा बता रहे हैं तो निश्चित तौर पर वो कहीं ना कहीं से राजनीतिक गलती कर रहे हैं। योगी जी ने अपने भाषण में एक और तंज किया, एक तरह से मजाक उड़ाया कि अजीब बात है कि ये जो पुरुष हैं वो घरों में ठंड के दिनों में रजाई ओढ़ कर सोए हुए हैं और अपने अपने घर की महिलाओं को और बच्चों को जो है ठंड में प्रदर्शन के लिए भेज दिया है। और शायद वो ऐसा इसलिए कर रहे हैं कि हिंसा होने पर उन किसी भी तरह का नुकसान होने पर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती। योगी जी, सच्चाई तो ये है कि अगर महिलाएं सामने आ रही हैं तो प्रसन्नता होनी चाहिए। देश की आज़ादी, देश की आबादी में आधी तो महिलाएं हैं, लेकिन आप अगर विधानसभा या लोकसभा देखिए तो राजनीति में महिलाएं हैं ही नहीं। और इसी तरह से कोई भी प्रदर्शन होता है, कोई भी आंदोलन होता है तो उसमें महिलाओं की भागीदारी बहुत कम होती है। ये बहुत दिनों के बाद देखा जा रहा है कि एक तरह से इस पूरे आंदोलन का नेतृत्व जो है महिलाओं के हाथों में है और इसलिए जो चुनी हुई सरकारें हैं उनको और सावधान हो जाना चाहिए, क्योंकि महिलाएं जब अपनी इच्छा से वोट करने लगती हैं तो बड़ी-बड़ी सरकारें जो हैं वो भी गिर जाती हैं, बहुत मुश्किल होती है। तो इसलिए अगर ये कह करके कि किसी खास धर्म के लोग कर रहे हैं और ये कह करके कि किसी खास धर्म के लोगों का ही इस आंदोलन से संबंध है, कोई हल नहीं निकल सकता। उम्मीद तो ये थी कि सरकार जो है सामने आकर के बात करेगी, केंद्र की सरकार भी और राज्यों की सरकार भी, लेकिन वो नहीं कर रहे हैं। तो आज़ादी का नारा लगाना क्या अपराध है? बहुत दिनों से लोग नारा लगाते हैं, हमें चाहिए भूख से आज़ादी, हमें चाहिए गरीबी से आज़ादी, हमें चाहिए बेरोजगारी से आज़ादी। तो इसमें बुरा क्या है? इसमें कश्मीर में कुछ लोग जो हैं जो क्षेत्रीय क्षेत्र की आज़ादी की बात करते हैं, उससे जोड़ने की ज़रूरत क्या है?
वैसे भी बहुत सारे अर्थशास्त्री, बहुत सारे विचारक लंबे समय से लिख रहे हैं कि देश को राजनीतिक आज़ादी तो मिल गई, लेकिन आर्थिक आज़ादी नहीं मिली है। तो अगर आर्थिक आज़ादी नहीं मिली है और राजनीतिक आज़ादी जो है उस पर भी कहीं ना कहीं से अगर कोई खतरा दिखाई दे रहा है, तो निश्चित तौर पर लोगों को प्रदर्शन करने का, अपना विरोध जाहिर करने का अधिकार है। आज के लिए बस इतना ही। हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइएगा। आप यूट्यूब पर, फेसबुक पर और ट्विटर पर भी हमसे जुड़ सकते हैं। Satya Hindi डॉट कॉम पर आकर अपना विचार रख सकते हैं। और चलते चलते आपको नमस्कार के साथ साथ मैं एक वीडियो के साथ छोड़ जाता हूं जिसमें महिलाएं फिर से आज़ादी वाली ना, वाले वाले नारे लगा रही हैं, लेकिन ज़रा सुनिए कि वो किस चीज़ से आज़ादी की बात कर रही हैं।
डंडे मारो, पुलिस बुलाओ, तुम प्रशासन बुला लो, दुनिया भी सुन ले, सरकार भी सुन ले, हम नहीं हटेंगे।
satya hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।